नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel PFP में। आज हम एक portfolio review करने वाले हैं जिसका टोटल इन्वेस्टमेंट है सिक्स लाख सिक्सटी वन थाउजेंड का और करंट वैल्यू चल रही है seven lakh eighty two thousand, eighteen percent का गेन है, बहुत ही अच्छी बात है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा पुराना Portfolio नहीं है, एक साल पुराने निवेशक है, एक साल से कम ही टाइम हुआ है मार्केट में एंटर हुए। तो सबसे पहला स्टॉक है टाटा मोटर्स, 130 शेयर्स हैं, इन्वेस्टमेंट प्राइस है 287, 37,000 का इन्वेस्टमेंट किया है, साढ़े चार परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा शेयर है। ऑफकोर्स यहाँ पर ईवी सेगमेंट में बहुत ही अच्छा फ्यूचर कंपनी का दिखाई पड़ता है। हिंडाल्को 165 क्वांटिटी 345 के प्राइस पर 57,000 का इन्वेस्टमेंट किया है, 28% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। मेटल सेक्टर फिलहाल बहुत ही अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जितने भी स्टॉक हैं जो कि मेटल से रिलेटेड हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, वहां पर आपको अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिला है। और जनरली कुछ ऐसा ही होता है, जब भी इकोनॉमी की हालत बहुत खराब होती है तो गवर्नमेंट को खर्चा करना पड़ता है और खर्चा ज़्यादातर इंफ्रास्ट्रक्चर में होता है। तो सीमेंट वाले स्टॉक्स, मेटल वाले स्टॉक्स अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन हमें एक बात का ध्यान रखना चाहिए, ये सारे स्टॉक्स, ये सारे सेक्टर्स साइक्लिकल होते हैं। साइक्लिकल होते हैं तो ऊपर जाके फिर बेचना भी चाहिए, time to time profit booking करना चाहिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस फॉलो करना बहुत जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट स्टॉक है आरती ड्रग्स, 55 क्वांटिटी है, 752 के प्राइस पर 41,000 रुपीस का निवेश किया है, साढ़े ग्यारह परसेंट के लॉस पर दिखाई पड़ता है। लेकिन कंपनी अच्छी है, लॉन्ग टर्म के लिए इसमें आप कंटिन्यू करने के बारे में सोच सकते हैं। इसमें अच्छी तेजी देखने को मिली, एक ही साल में बहुत ज़्यादा रनअप हो गया है। तो स्टॉक में ऑफकोर्स इतना अगर कॉन्सोलिडेशन होता है ऊपर के लेवल से, टॉप के लेवल से अगर कोई 25-30% की गिरावट हो जाती है तो वो कोई बड़ी बात नहीं है, नॉर्मल है। स्मॉल कैप मिड कैप में ऐसा जनरली होता ही है। 5-6 साल तक कुछ मूवमेंट नहीं करेंगे, जब मूवमेंट करेंगे तो 1-2 साल में, 3 साल में 10 गुना हो जाते हैं, उसके बाद वापस वही 2-4 साल तक कंसोलिडेशन होता रहता है। इस प्रकार का movement small cap mid cap में नॉर्मल होता है। कंपनी अच्छी है, लॉन्ग टर्म का अगर आपका विजन है तो कंटिन्यू कर सकते हैं। दीपक नाइट्रेट 40 शेयर्स हैं, 1468 के प्राइस पर 58,000 रुपीज का निवेश किया है, 44% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। बहुत सारे शेयर्स में हमें तेजी देखने को मिली है, स्मॉल कैप मिड कैप में बहुत तेजी देखने को मिली है, लेकिन बहुत ही कम कंपनीज ऐसी हैं जो कि प्रॉफिट भी उतना दिखा पा रहे हैं। दीपक नाइट्रेट उन्हीं में से एक दिखाई पड़ता है, जितना शेयर प्राइस ऊपर गया है उसी प्रकार से प्रॉफिट भी फॉलो करता जा रहा है। प्रॉफिट बढ़ना भी ऑफकोर्स जरूरी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। शेयर प्राइस बढ़ा है, कंपनी का परफॉर्मेंस भी उसी प्रकार से बढ़ता हुआ नजर आता है। सिप्ला के 25 शेयर्स हैं, 875 के प्राइस पर 22,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 4% का प्रॉफिट हो रहा है। तो इसे भी आप लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हैं। फार्मा सेक्टर में one of the top stocks हैं, लॉन्ग टर्म के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉक्टर लाल पैथलैब 15 शेयर्स हैं, 2987 के प्राइस पर 44,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 32% का प्रॉफिट हो रहा है। तो डायग्नोस्टिक में बात करें तो डॉक्टर लाल पैथलैब, मेट्रोपोलिस बहुत ही अच्छी कंपनी है जिसे लॉन्ग टर्म के लिए Portfolio में रखा जा सकता है। हालांकि मेरा व्यू फिलहाल थोड़ा सा चेंज हो रहा है कि कोविड की सिचुएशन अभी सुधरती हुई आपको नजर आती है, जिस प्रकार से वैक्सीनेशन हो रहा है मेरे हिसाब से on the positive positive side, optimistic side, एक साल में ज़्यादातर सब कुछ एकदम खत्म हो जाएगा, कोविड सब भूल भी जाएंगे, ऐसी सिचुएशन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं। तो डॉक्टर लाल पैथलैब, मेट्रोपोलिस, ये जितनी भी ऐसी डायग्नोस्टिक कंपनी है इनका जो कोविड का बिजनेस है वो चला जाएगा। तो यहाँ पर आपको उसके बाद थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि ऑलरेडी ये सारे शेयर्स बहुत ही ज़्यादा रनअप हो चुके हैं, महंगे वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहे हैं। तो मेरा मानना है कि यहाँ पर ट्रेलिंग स्टॉप लॉस फॉलो करना जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट स्टॉक है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, 650 शेयर्स हैं, 47 के प्राइस पर तीस हज़ार रुपये का निवेश किया है, 4% का प्रॉफिट हो रहा है। ओवरऑल बैंकिंग के बारे में बात करें तो मैं पर्सनली जो बड़ी बैंक है वहां पर निवेश करना ज़्यादा पसंद करता हूं बैंकिंग में, फाइनेंशियल स्टॉक्स में। लेकिन अगर छोटी बैंक में निवेश करना है, मिड साइज बैंक में तीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप है, उससे छोटी बैंक में निवेश करना है तो उसमें ऑफकोर्स आईडीएफसी फर्स्ट बैंक एक अच्छा बैंक है जिसका फोकस रिटेल लोन बुक पर ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आता है। लेकिन वोडाफोन आइडिया में बहुत ही बड़ा एक्सपोजर है, टोटल लोन बुक का 3% वोडाफोन आइडिया को दिया है, उसके लिए ऑलरेडी उन्होंने प्रोविजनिंग भी की है। लेकिन ऑफकोर्स सेंटिमेंटली आपको यहाँ पर गिरावट और देखने को मिल सकती है। ऐसा हुआ भी था एक दो दिन पहले, शेयर में हमें गिरावट देखने को मिली, थोड़ा सा रिकवर भी हो रहा है। तो ऑफकोर्स अगर आपका विजन लॉन्ग टर्म का है, क्योंकि बुक को मैनेज करने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, वोडाफोन आइडिया ने जो डेंट डाला है बैंक पे उसे सुधारने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, वापस उस पोजीशन पे आने में टाइम लग सकता है। लेकिन जिस प्रकार की मैनेजमेंट की कमेंट्री है पॉजिटिव दिखाई पड़ती है, रिटेल पर फोकस कर रहे हैं, तो इस हिसाब से पांच साल में आपको अच्छे रिटर्न्स यहां पर देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट है बजाज फाइनेंस, 8 शेयर्स हैं, 52 57 के प्राइस पर 42,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 18% का प्रॉफिट हो रहा है। तो of course clearly long term के लिए यहाँ पर कंटिन्यू रखना ही चाहिए, बहुत ही अच्छी कंपनी है जिसका फोकस यहाँ पर आपको एनबीएफसी पे ऑफकोर्स दिखाई पड़ता है। तो long term large cap sector में बात करें तो यहाँ पर लार्ज कैप में बजाज फाइनेंस के बहुत ही अच्छे रिटर्न, कंसिस्टेंट रिटर्न्स आपको दिखाई पड़ते हैं। नेक्स्ट शेयर है कोफोर्ज, 15 शेयर्स लिए हैं, 2889 के प्राइस पर 43,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 65% का प्रॉफिट हो रहा है। आईटी स्टॉक्स में भारी तेजी बनी हुई है और स्पेशली आपको मिड कैप और स्मॉल कैप आईटी स्टॉक्स में बहुत ही ज़्यादा तेजी नजर आती है। यहाँ पर थोड़ा सा कॉशियस भी होना चाहिए, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आप फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि ये जो शुरू हुई है तेजी मिड कैप में और स्मॉल कैप में, आईटी स्टॉक्स की बात कर रहा हूँ, उसका रीजन था कि वैल्यूएशन अट्रैक्टिव लग रहा था। जो बड़ी कंपनीज हैं, टीसीएस है, इन्फोसिस है, उसके कंपेरिजन में इन सारे स्टॉक्स का वैल्यूएशन अट्रैक्टिव था, लेकिन फिलहाल आप कंपेयर कीजिए वैल्यूएशन बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुके हैं। तो जो मेन प्लस पॉइंट था वो फिलहाल दिखाई नहीं पड़ता है, थोड़ा सा कॉशियस होना जी जरूर यहाँ पर पड़ जाती है।
गुजरात गैस में 65 क्वांटिटी 557 के प्राइस पर 36,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 32% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है। ये जो ईवी सेगमेंट की बात हो रही है कि अभी गाड़ियां पेट्रोल से शिफ्ट होकर इलेक्ट्रिक व्हीकल होने वाली है, तो उसमें टाइम लगेगा, तो उसे ब्रिज की ज़रूरत है और ये ब्रिज होगा सीएनजी। सीएनजी गाड़ियों पर आपको जोर दिखाई पड़ेगा। इस गवर्नमेंट भी इस पर जोर कर रही है, तो ऑफकोर्स ये जो सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन वाली कंपनीज है, गुजरात गैस हो गया या फिर आईजीएल एमजीएल, इनको अच्छा फायदा आपको दिखाई पड़ सकता है। डिक्सॉन टेक्नोलॉजीज 10 शेयर्स हैं, 3956 के प्राइस पर ऑलमोस्ट चालीस हज़ार का निवेश किया है, 8% का प्रॉफिट हो रहा है। कंपनी तो बहुत ही अच्छी है, इसका जो मेन रिलेटेड है आत्मनिर्भर भारत से, सारा प्रोडक्शन इंडिया में करना है, तो इसके बहुत ही फायदा होने वाला है। लेकिन इसका वैल्यूएशन एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है, इसका वैल्यूएशन कुछ ज़्यादा ही बढ़ चुका है और इस प्रकार से आपको कंपनी में ग्रोथ दिखाई नहीं पड़ती है, प्रॉफिटेबिलिटी उस प्रकार से बढ़ती हुई भी नजर नहीं आ रही है, तो ऑफकोर्स यहाँ पर भी आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। टाटा केमिकल 70 शेयर्स हैं, 751 के प्राइस पर 52,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 10% का प्रॉफिट हो रहा है। लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू किया जा सकता है। ईवी सेगमेंट में बात करें, इलेक्ट्रिक व्हीकल में अभी टाटा जो है, टाटा पूरा ग्रुप ही बहुत ही आगे दिखाई पड़ता है। टाटा मोटर्स गाड़ी बना रहे हैं, टाटा केमिकल्स बैटरी बना रहे हैं, टाटा पावर चार्जिंग स्टेशन खड़े करने वाले हैं, तो ऑफकोर्स ये जो पूरा टाटा ग्रुप है इलेक्ट्रिक व्हीकल के सेगमेंट में बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई पड़ता है। फाइन ऑर्गेनिक्स 20 शेयर्स हैं, 3100 के प्राइस पर 62,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 3.5% का लॉस देखने को मिला है। ओवरऑल ये भी एक डिसेंट स्टॉक है जहां पर आप लॉन्ग टर्म के लिए निवेश कर सकते हैं। ऑफकोर्स थोड़ा सा लॉस देखने को मिला है तो शेयर मार्केट में चलता रहता है, ऊपर नीचे तो होता ही रहता है। मदरसन सुमी 250 क्वांटिटी 221 के प्राइस पर 55,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 6.5% का प्रॉफिट हो रहा है, तो यहाँ पर भी आप लॉन्ग टर्म के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं। ऑटो एंसिलरी के बारे में बात करें तो मदरसन सुमी बेस्ट स्टॉक है। दो तीन स्टॉक ही है जो कि हम कह सकते हैं कि बहुत ही अच्छी कंपनी, जैसे कि मदरसन सुमी हो गया, मिंडा इंडस्ट्री हो गया, तो ऑफकोर्स आप लॉन्ग टर्म के लिए यहाँ पर कंटिन्यू कर सकते हैं। अभी फिलहाल ऑटो सेक्टर का समय अच्छा नहीं चल रहा है, इसलिए आपको यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस फिलहाल नजर नहीं आता है, क्योंकि ऑलरेडी एक स्टॉक में, पहली बात तो स्टॉक में ऑलरेडी तेजी देखने को मिल चुकी है, ऑलरेडी मल्टी बैगर एक साल में ही हो चुके हैं और थोड़ा सा फिलहाल अभी रिट्रैक्शन चल रहा है, थोड़ी सी गिरावट देखने को मिल रही है और कॉमोडिटी के प्राइसेस भी बढ़ चुके हैं। ये कुछ रीजंस हैं जिसके कारण पिछले चार पाँच महीनों में ऑटो सेक्टर ने इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। ग्रासिम 30 शेयर्स हैं, 1298 के प्राइस पर 39,000 रुपीज़ का निवेश किया है, 18% का प्रॉफिट हो रहा है, बहुत ही अच्छी बात है। यहाँ पर भी साइक्लिकल सेक्टर है, हिंडाल्को, टाटा स्टील, पूरा मेटल सेक्टर एक्चुअली साइक्लिकल है। जब भी यहाँ पर आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में जोर दिया जाता है, पुश दिया जाता है, तो ये सारे स्टॉक्स बहुत ही अच्छा परफॉर्म करते हैं। लेकिन यहाँ पर भी साइक्लिकल है, इसलिए आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। जब ये साइकिल खत्म हो जाएगी अप साइकिल, तो इस प्रकार से आपको एग्जिट के बारे में भी सोचना चाहिए, सिर्फ यहाँ पर खरीदना नहीं चाहिए। बाकी जब तक ट्रेंड चल रहा है ऑफकोर्स यहाँ पर फायदा उठाना चाहिए। तो ओवरऑल आपके Portfolio में प्रॉफिट तो दिखाई पड़ता है, लेकिन एक बात जो मैंने नोटिस किए, जितने भी स्टॉक्स आपने खरीदे हैं ऑलमोस्ट सब भागे हुए स्टॉक्स हैं। ऐसा नहीं है कि आपने कोई अच्छे वैल्यू पे स्टॉक खरीदा है और बाद में वो भाग गया। जनरली आपने रन अप स्टॉक जो मोमेंटम में चल रहे थे वही स्टॉक खरीदे हैं। ऐसा नहीं है आपको प्रॉफिट नहीं हुआ, कोफोर्ज में बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हुआ है, उसके बाद दीपक नाइट्रेट में हुआ है, लेकिन वो ऑलरेडी सब भागे हुए स्टॉक थे, वैल्यू पे आपने स्टॉक नहीं खरीदे हैं। मैं समझता हूँ आप एक नए निवेशक हैं, थोड़ा हो ही जाता है मोमेंटम, जो भाग रहे हैं वही भागते हुए नजर आएंगे ऐसा लगता है, लेकिन ऐसे समय पर थोड़े वैल्यू वाले स्टॉक जो कि आपको अच्छे खासे करेक्शन पे मिल रहे हैं वो भी खरीदना ज़रूरी है। आपके Portfolio में डिफेंसिव प्ले भी दिखाई नहीं पड़ते हैं, आपके Portfolio में एफएमसीजी सेक्टर के स्टॉक्स भी दिखाई नहीं पड़ते हैं, उसे आप खरीदने के बारे में सोच सकते हैं। जो ब्लू चिप स्टॉक्स हैं, जो वेल एस्टैब्लिश्ड कंपनी है, उन्हें आपको खरीदना चाहिए। इससे क्या है, एक Portfolio मेंटेन हो जाता है। मिड कैप भी लिया है जहां पर ग्रोथ ज़्यादा है तो लार्ज कैप भी होना चाहिए, क्योंकि हम तो ये गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि मार्केट ऊपर ही जाने वाली है और ऑफकोर्स मार्केट में कभी ना कभी गिरावट होने भी वाली है। तो ऐसे समय पर लार्ज कैप में गिरावट कम होगी in comparison to mid cap. Mid cap जो तेज़ी से जाते हैं ऊपर उसी तेज़ी से नीचे भी आ सकते हैं, लेकिन लार्ज कैप में कंपेरेटिवली थोड़ी सी सेफ्टी मिल जाती है। अगर लार्ज कैप 20% गिरेगा तो mid cap small cap easily 40 to 50% गिर जाएंगे। तो ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए आप कुछ ब्लू चिप शेयर्स खरीद सकते हैं। बैंकिंग सेक्टर में आपने सिर्फ एक ही स्टॉक खरीदा है और वो भी छोटी कंपनी है, एक बड़ी बैंक को आप खरीद सकते हैं, कोटक बैंक हो गया या फिर एचडीएफसी बैंक हो गया, ऐसे स्टॉक्स में आप थोड़ा सा निवेश करने के बारे में सोच सकते हैं। तो अगर आपको ये रिव्यू अच्छा लगता है तो प्लीज़ कोई फीडबैक दीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.